क्या locomotion और मूवमेंट एक ही चीज होते हैं? और अगर locomotion और मूवमेंट एक चीज नहीं है तो हम किस तरीके से दोनों में डिफ्रेंशिएट करेंगे, यही आज जानेंगे। हाय, I am Mridulika और आज का हमारा जो वीडियो है वो है इस टॉपिक पे। नया चैप्टर स्टार्ट होने आया है तो वहाँ पे हम देखेंगे कि आपके locomotion and movement first and foremost introduction जरूरी क्यों है। ठीक है, तो अगर ये वीडियो देखना है अभी तो सब्सक्राइब कीजिए, बट आगे की जो वीडियोस आने वाले हैं उनके लिए make sure you press the bell icon, ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें आप तक उसकी नोटिफिकेशन जरूर आ जाए। चलिए, so we are talking about two things. एक हमने कहा locomotion, राइट? एक चीज हमने क्या कही कि आपकी locomotion है, और एक चीज हमने कही मूवमेंट। यही दो चीजों का जिक्र हुआ है इससे पहले, ठीक है। तो अगर मैं locomotion और मूवमेंट की बात कर रही हूँ, हमें लगता है सेम ही चीज है यार, मतलब क्या फर्क पड़ रहा है, बट मूवमेंट जो है उसमें नेसेसरी नहीं है कि आप अपनी जगह एक जगह से दूसरी जगह जाएँ, ठीक है, बट locomotion में जरूरी है, ठीक है। Locomotion में कहीं ना कहीं आप एक जगह से दूसरी जगह जाते हो। मूवमेंट की अगर हम बात करें, जैसे हमारी आईज ब्लिंक हो रही हैं, ठीक है, आईज ब्लिंक हो रही हैं, हाथ हमने ऐसे मूव कर लिए, तो they are still attached to the body and body is at rest, right. तो ये आपकी सिर्फ मूवमेंट हुई। लेकिन मैं अगर साइड में जाऊँ या मैं आगे आऊँ या मैं पीछे जाऊँ, ये कहीं ना कहीं हमारी locomotion को दर्शाएगा, ठीक है। तो अगर हमें एक कहीं ना कहीं, अ, डिफ्रेंशिएट करना हो तो ये हो जाएगा कि आपकी locomotion जो होती है it is change in place initially. अगर सिंपल वर्ड्स में कहें चेंज इन प्लेस होगी ही होगी। यहाँ पे जो बंदा है वो स्टेशनरी रह सकता है, है ना। जो आपका इंडिविजुअल है, ही और she can be stationary, but फिर भी उसमें कहीं ना कहीं आपको मूवमेंट दिखाई देगी, हल्का फुल्का सा कुछ चेंज आएगा। अधिकतर एनिमल्स जो होते हैं आपके, ठीक है, अधिकतर ऑर्गेनिजम्स मूव करते हैं, ठीक है। जो मूव नहीं करते हैं वो हैं आपके प्लांट्स, ठीक है। इवन आपका फंगाई अगर हम बात करें, ठीक है, हाँ, spores, spores are different thing. Spores उनकी फ्रूटिंग बॉडीज हैं, वो तब बनेंगे जब आपका फेवरेबल कंडीशन नहीं है, वो डिफरेंट है। But plants and fungus do not move. On the other hand, sorry, locomote नहीं करेंगे, ठीक है, locomotion वहाँ दिखाई नहीं पड़ेगी, बट मूवमेंट सभी करते हैं। प्लांट्स स्वे करते हैं, ब्रांचेस मूव होती हैं उनकी, पत्तियाँ लहराती हैं। तो ये हो गया आपका LocomotionAndMovement में जो अलग-अलग मेजर चीज थी वो समझाने के लिए। एक सेंटेंस दिया गया है आपकी टेक्स्ट बुक में, all locomotions are movements. जाहिर सी बात है कि जो भी locomotion है आपकी वो आपकी मूवमेंट है, but not all movements are locomotion. Locomotion में आपकी जगह का चेंज होना जरूरी होता है। तो आपकी जो locomotion है वो सारी की सारी मूवमेंट्स हैं, बट सारी मूवमेंट्स आपकी locomotion नहीं है। They will never be your what locomotion. Movement, आँखें झपका ली आपने, आप मैं बोल रही हूँ आपसे, मेरा जॉ मूव हो रहा है, ठीक है, तो ये मूवमेंट हो गई। बट locomotion यानी एक जगह से दूसरी जगह जाना ही पड़ेगा, ठीक है, आपको मूव करना पड़ेगा। इनफैक्ट आपने देखा होगा जो ट्रेन वगैरह होती हैं, मेट्रो होती हैं, उनमें लोको पायलट होते हैं। Loco is from locomotion only, ठीक है। सो ये इतना याद रखें। बाकी जो हम आगे देखेंगे वो ये है आपका कि, अ, कहीं ना कहीं अगर मैं बोलूँ, अ, let us से कि अलग-अलग मूवमेंट्स अगर हम देखें, सबसे पहले जैसे हर चैप्टर में छोटे से सबसे ऑर्गेनिज्म से स्टार्ट करते हैं, यहाँ हम स्टार्ट करेंगे Amoeba से, राइट। Amoeba से हम स्टार्ट करेंगे। Amoeba हमसे क्या कह रहा है? Amoeba में जो मूवमेंट है, ठीक है, वो आपकी दो तरीके से यहाँ पे भी हो पाएगी, ठीक है, या आपका Amoeba locomotion में भी है, मूव करेगा with the help of pseudopodia, but उसके अंदर भी मूवमेंट हो रही है और उसको हम कहेंगे साइटोप्लाज्मिक मूवमेंट। क्या कहेंगे? Cytoplasmic movement. Cytoplasm most of the time is in the moving condition. कभी भी वो ऐसे स्थिर नहीं होता है, स्टिल नहीं होता है, रिपल्स या थोड़ा बहुत सा मूवमेंट जो है उसमें चलता रहेगा। तो Amoeba जैसे छोटे ऑर्गेनिजम्स हो गए, ठीक है। इसके अलावा और भी कई सारे ऐसे स्ट्रक्चर्स होते हैं जो आपको हेल्प करते हैं इन मूवमेंट। अगर उन स्ट्रक्चर्स की मैं बात करूं, सॉरी, ओके, cilia, flagella, ठीक है, आपके tentacles, ये सब जो है ये आपकी मूवमेंट में मदद करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग अगर हाइड्रा की बात करें, ठीक है, अगर मैं हाइड्रा की बात करती हूँ तो हाइड्रा के जो tentacles होते हैं ना कि सिर्फ उसको प्रे को कैच करने में हेल्प करते हैं, बल्कि उसकी मूवमेंट में भी हेल्प करेंगे। यहाँ से वहाँ दूसरी जगह जाने में भी आपकी जो मूवमेंट है उसमें इनके tentacles की वजह से ही हो पाएगी, ठीक है। एक और की अगर मैं बात करूं जो हमको बहुत अच्छे से पता है, इस तरीके से, ठीक है। Thousands and thousands of cilia, ठीक है। cilia क्या होते हैं? cilia मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, मैं आपको कवर करवा चुकी हूँ सेल वाले चैप्टर में। आप थोड़ा सा वीडियो स्क्रॉल करिए या फिर प्लेलिस्ट में जाइए, आपको मिल जाएगा आसानी से, ठीक है। cilia जो होते हैं आपके स्मॉल हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, ठीक है। These are protoplasmic, sorry protoplasmic का मतलब हो गया, protoplasmic का मतलब ये होगा आपका कि इसमें साइटोप्लाज्म भी है और आपका न्यूक्लियस भी है, राइट। तो ये आपके साइटोप्लाज्म एंड न्यूक्लियाई दोनों जो चीजें हैं वो मिलेंगी। यहाँ पे होती है गलेट, ठीक है, आपके वैक्यूल्स होंगे यहाँ पे, ठीक है, बहुत सारे स्ट्रक्चर्स होंगे। अब यूकैरियोट है तो सारे ही आपके स्ट्रक्चर्स यहाँ पे मिलेंगे। तो ये जो cilia होते हैं ये इस तरीके से खाने को पुश करते हैं कि वो आ जाता है आपके गलेट में, या आप कह लीजिए साइटोफैरिंक्स में, ठीक है। तो ये किसी ना किसी तरीके से हर एक ऑर्गेनिज्म अपनी मूवमेंट के ऊपर ध्यान देता है। जैसे फॉर एग्जांपल आपने देखा होगा कई टाइप के अलग-अलग आपके छोटे-छोटे, इवन बैक्टीरिया की अगर हम बात करें, flagella होगा उनके पास, ठीक है, अगर सिंगल है, एक ही है तो फ्लैजिलम होगा। यू मस्ट, uh, रिमेम्बर, अगर मैं बात करूं यूग्लेना की, है ना, यूग्लेना की अगर हम बात करें, एक टेंटिकल स्मॉल और एक लंबा आपके यूग्लेना में पाया जाता है। सो, उसकी वजह से flagella, सॉरी, उसकी वजह से ये मूवमेंट दिखा पाएगा। अब कहीं ना कहीं हर ऑर्गेनिज्म को मूवमेंट दिखानी जरूरी है। अब मूवमेंट होती क्यों है? फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट हमें उससे पता चलता है ये LivingBeing है। जितने LivingBeing है सभी के सभी मूवमेंट दिखाएँगे। Most of them will show locomotion also, except for plants and fungus, I have already told you, ठीक है। Locomotion या मूवमेंट जो है कहीं ना कहीं हमें ये एहसास दिलाते हैं कि ये बंदा जो है वो जिंदा है, या फिर LivingBeing आप कहलाओगे इसको, ठीक है। छोटी से छोटी चीज, चींटी, cockroach, butterfly, anything that moves we come to know, हाँ चलो ये लिविंग है। इवन unicellular ऑर्गेनिजम्स जो हैं आपके, ठीक है, हाइड्रा तो आपको दिख जाएगा, unicellular ऑर्गेनिजम्स जो हैं आपके, ये भी कहीं ना कहीं मूवमेंट दिखाते हैं जिससे आपको पता चलता है कि हाँ they are alive, right. So ये जरूरी है। प्लस अगर हम इसकी कुछ और बात करें कि, अ, मूवमेंट और ज़्यादा क्यों नेसेसरी है शेल्टर के लिए, ठीक है। अपना ही एग्जाम्पल ले लो, आप कहीं चल के जा रहे हो, बारिश होने लगती है अचानक, भाग के आप पेड़ के नीचे या कोई बिल्डिंग के नीचे या कोई भी हल्का सा जो ऊपर से कवर्ड होगा एरिया उसमें चले जाओगे ताकि आप बच सको। मूवमेंट एंड locomotion, ठीक है। फूड के लिए अर्ली मैन से स्टार्ट करें, उसने मूवमेंट क्यों स्टार्ट की होगी, locomotion क्यों स्टार्ट की होगी, ताकि वो जा सके इधर से उधर। अगर हम ह्यूमन बींग्स की बात करें, ह्यूमन बींग्स ना सिर्फ locomotion परफॉर्म करते हैं बट उनके हैंड्स, पैर, लिम्स अगर हम ओवरऑल बात करें, जॉ, शोल्डर्स, ठीक है, शोल्डर का जो आपका जॉइंट है, हैंड्स आप उसकी वजह से मूव करा पाते हो, जॉ होता है, आईज होती हैं, टंग होते हैं, टीथ होते हैं, सो मेनी थिंग्स। ये मूवमेंट्स हैं जो हमको एक्चुअली लिविंग बना रही हैं। तो इन सब का कहीं ना कहीं यूज है। मेट, मेट को ढूँढने के लिए कभी-कभी होता है, एक ब्रीडिंग ग्राउंड ढूँढने के लिए होता है, माइग्रेशन के लिए होता है। माइग्रेटरी बर्ड्स जो हर साल उड़ के आती हैं, कई हजार मील का डिस्टेंस तय करके क्यों आ रही हैं? Because they are looking for suitable conditions, right. फिर उसके अलावा अगर हम बात करें फूड, शेल्टर, क्लोथिंग, ये तो मेन हो गया। क्लोथिंग अगर इतना नेसेसरी नहीं आएगा यहाँ पे, but obviously it's a part and parcel. कहीं ना कहीं हमें अपनी बेटर लाइफ के लिए मूवमेंट या फिर locomotion जो है वो शो करनी होगी। अगर हम अपनी बात करें, जैसे मैंने कहा कि बहुत अलग-अलग टाइप के आपके, अ, मूवमेंट्स होते हैं, ठीक है। सिंपलेस्ट एग्जांपल देती हूँ मैं आपको, आपकी बॉडी में पूरा time RBCs they are moving, locomotion, चलते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं। सर्कुलेशन कैसे होगी? रेस्पिरेटरी सिस्टम में अगर वापस जाइए, गैसेस कैसे जा रही हैं, कैसे आ रही हैं, मूवमेंट तो हो रही है। जब आपका रेस्पिरेटरी पैसेज जगह बड़ी बननी है, डायफ्राम नीचे जाता है, फ्लैट हो जाता है, क्यों हो रहा है? मसल्स हैं, बोन्स हैं। तो यही ये जो मसल्स और बोन्स हैं आपके, आपकी मूवमेंट में हेल्प करते हैं, कहीं ना कहीं वो आपकी मूवमेंट को इजी करते हैं, और यही चीज हमें इस चैप्टर में पढ़नी है। नेक्स्ट वीडियो जो होगा वो होगा आपका टाइप्स ऑफ मूवमेंट्स, जो मैं कवर कराऊँगी जस्ट नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको देखना है सब्सक्राइब करिए, also press the bell icon, ताकि जब वो वीडियो आए आप तक नोटिफिकेशन तो आए, वरना आपको पता कैसे चलेगा, है ना। तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए, ताकि आपके पास all notifications keep on reaching. हम लोग इससे पहले ह्यूमन फिजियोलॉजी के सारे चैप्टर्स कवर कर चुके हैं। अगर आपसे मिस हो जरा सा स्क्रॉल करिए, आपको मिल जाएँगे। टॉपिक बाय टॉपिक हर एक चैप्टर का मैं कवर करती जा रही हूँ। सो अगर आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम हो रही है, जस्ट कमेंट डाउन बिलो, आप मुझे बताइए कि आपको क्या दिक्कत है। आज सिर्फ इंट्रोडक्शन था because we want to keep it light. कल जो हम देखेंगे वो हम देखेंगे type of movement, which is a second topic. तो स्टे ट्यून्ड, I will see you. तैयार हो जाइए क्योंकि अब बोन्स और हड्डियाँ और आपकी मसल्स जो हैं बस स्टार्ट हो गई हैं। Take care, keep reading, keep solving questions. Thank you.